हाई फ्रेंड्स मैं हूँ नलीनी मलकानी नलीनी की रसोई में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूँ ओमलेट सेंड्विश सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन धबाना ना बोले ताके आपको हर नई रेसिपी का मैसेज तुरन फुल जाए बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों की आवर्शकता होगी दो अंडे आदा छोटा चमच काली मिर्च का पाउडर दो हरी मिर्च बारी कटी हुई आदा हरा शिमला मिर्च बारी कटा हुआ आधी कटोरी हरा दनिया बारी कटा हुआ दो चमच दूद एक टमाटर गोलाई मे कटा हुआ, थोड़ा बटर, दो बड़े चमच ट्रमेटो कैचप, एक छोटा चमच चाट मसाला, तीन स्लाइस चीज के, नौ स्लाइस ब्राउन ब्रैड के, आप चाहे तो वाइट ब्रैड भी ले सकते हैं, नमक स्वाथ के अनुसार और तेल, सबसे पहले ओमलेट बनाएंग और उसके लिए अंडो को तोड़ देते हैं, अब इसमें कैपसिकम, नमक स्वाथ के अनुसार, दो चमच दूद, हरी मिच्ची, ब्लैक पेपर पाउडर और हरा दन्या, डाल कर अच्छी तरह भीट कर लेते हैं, एक नॉन स्टिक पैन पे थोड़ा तेल डाल देते हैं, अमलेट पक गया है, अब इसकी सैंविच इस बना लेते हैं, उसके लिए एक स्लाइस पर बटर, दूसरे स्लाइस पर सॉस और तीसरे स्लाइस पर फिर बटर लगा देते हैं, अब जो हमने ओमलेट बनाया है, उसको ब्रेट के साइज में काट कर इसके उपर रख देते हैं, अब इसके उपर भी sauce लगाकर टमाटर, प्याज, इसके उपर चाट मसाला छड़क देते हैं अब इसके उपर cheese का slice रख देते हैं और तीसरे slice से cover कर देते हैं इसी तरह हम बाकी के sandwiches बना लेंगे सारे sandwiches त्यार हैं अब हम इसे grill कर लेंगे उसके लिए grill pan में हम थोड़ा सा butter लगा देते हैं और sandwich रख देते हैं sandwich को हमें medium gas पर ही पकाना है ताकि यह crispy बन जाए अब इस side थोड़ा butter लगा देते हैं और side change कर देते हैं sandwich तयार है अब इसे निकाल देते हैं और इसी तरह सारे sandwich बना देंगे यह sandwiches अब serve करने के लिए बिल्कुल तयार है अगर आपको मेरी recipe पसंद आया तो इस तरफ subscribe का button दा बाना न भूलें और इस तरफ मेरी दूसरी recipes को देखने के लिए click करें और जल्दी नही recipes के साथ लोटोंगी till then take very good care of yourself and your family stay healthy happy and fit thank you for watching नलीनी की रसोई